दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब भी आप अपने desktop पे Refresh करते हैं तो Windows 10 में ऐसा खासकर बग देखा गया है कि जो desktop के कुछ आइकन्स हैं वो आपको मिसिंग टाइप लगती है, बीच में कहीं भी वो जो है icon की एक गैप मिसिंग नज़र आती है, आपको लगता है कि वहाँ से कुछ आइकन्स जो है वो मिस हो रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो आइकन्स जो आपको गैप मिसिंग लग रहे हैं वो एक्चुअली में होते नहीं है, लेकिन जब भी आप बार बार desktop के ऊपर Refresh करते हैं तो आपको जो desktop पे आइकन्स है वो गैप मिसिंग लगती है, जैसे लगती है कि वहाँ पे कोई icon थी लेकिन वहाँ पे कोई भी आइकन्स होती नहीं है। तो बार बार Refresh करने पे वो बहुत ही ऑकवर्ड लगती रहती है आपके desktop के जो लुक एंड फील है और अपीयरेंसेज हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, हमारे पास Windows 10 की मशीन है। Windows 10 की मशीन के ऊपर जब भी मैं Refresh करता हूँ तो आपको एक desktop पे icon missing नजर आ रही होंगी, जो कि आपके desktop को जो जो desktop के जो लुक एंड फील है, जो अपीयरेंसेज है, वो बहुत ही ऑकवर्ड लगने लगती है और आप इस प्रॉब्लम से इरिटेट हो जाते हैं कि जब भी आप Refresh करते हैं तो आपको अपने desktop के ऊपर जो icon है वो एक मिसिंग नज़र आ रही होती है और ये icon की जो लोकेशन है मिसिंग वाली वो कहीं भी हो सकती है, टॉप बॉटम सेंटर कहीं भी हो सकती है। तो जब भी आप सॉर्ट बाय नेम करेंगे और फिर से Refresh करेंगे तो यहाँ पे आपको एक desktop पे icon missing नज़र आती है जो बहुत ही ऑकवर्ड लगती है। माइक्रोसॉफ्ट को इस पर जल्द से जल्द काम करनी चाहिए इस बग को फिक्स करने के लिए। तो जब भी आप Refresh करेंगे एक desktop पे icon जो है वो मिसिंग नजर आएगी। तो इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, चाहे अगर आप desktop पे जो भी आइकन्स है उसे अगर आप सेलेक्ट भी करते हैं तब भी आप देख पाएंगे कि जो desktop पे icon है वो मिसिंग हो रही है। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आप सिंपली राइट क्लिक कर व्यू में जाएं और राइट क्लिक व्यू में क्लिक करने के बाद आप अलाइन आइकन्स टू ग्रिड पर क्लिक करें। अलाइन आइकन्स टू ग्रिड को अनटिक करें। अनटिक करने से आप जब भी Refresh करेंगे तो ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। यानी अलाइन आइकन्स टू ग्रिड को अनटिक रखने हैं और जब भी आप Refresh करेंगे जो desktop पे icon missing नज़र आ रही थी वो अब की बार नज़र नहीं आ रही है। और एक छोटी सी प्रॉब्लम की जो solution है मैंने समझा कि आप तक मैं पहुंचाऊं ताकि आप आप लोग भी जो है इस तरह के प्रॉब्लम से अगर इरिटेट हो रहे हैं तो इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे फिक्स करेंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस तरह की टिप्स, ट्रिक्स और ट्रबल शूटिंग वाली वीडियो देखने के लिए आप हमारे Computics lab YouTube technical channel को जरूर सब्सक्राइब करें। एक छोटी सी प्रॉब्लम, एक छोटी सी प्रॉब्लम का solution बहुत ही आसान था, मैंने सोचा आप तक वो शेयर कर सकूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.